मंच पे आसीन मेरे साथ हमारे प्रदेश के संगठन के अध्यक्ष आदरणीय बी डी शर्मा जी, हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री आदरणीय शिवराज सिंह जी, हमारे प्रदेश के जल संसाधन मंत्री आदरणीय तुलसी सिलावट जी, मेरे पास में खड़े हुए हाटपीपल्या की केवल नौजवानों की दिल की धड़कन नहीं, लेकिन समूचे जनता की दिल की धड़कन मनोज चौधरी, और मंच पे आसीन उनके पिताश्री आदरणीय नारायण चौधरी जी, और हाटपीपल्या से आए हुए समस्त मेरे कार्यकर्तागण और अशोकनगर से आए हुए मेरे पूर्व अध्यक्ष आदरणीय श्री नाम सिंह जी यादव, आप सब लोग ने जो आज एक ऐतिहासिक निर्णय लिया है, इस नौजवान की ऊर्जा को ज्यादा संचार करने की, प्रदेश के हित में और राष्ट्र हित में आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की और शिवराज सिंह जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता लेने का ऐतिहासिक निर्णय दिया है, उसके लिए मैं आप सबका अभिनंदन आज करता हूं। आदरणीय शिवराज सिंह जी, बी डी शर्मा जी, पिछले दो दिनों में आपने देखा है कि प्रदेश भर से कार्यकर्ताओं ने आप दोनों में आदरणीय प्रधानमंत्री प्रधान जनसेवक नरेंद्र मोदी जी में, जेपी नड्डा जी हमारे राष्ट्रीय पार्टी अध्यक्ष एवं अमित भाई शाह में विश्वास जताते हुए रीवा क्षेत्र से मंदसौर क्षेत्र तक, gwalior चंबल संभाग से निमाड़ तक हजारों की तादाद में ये सभी कार्यकर्ताओं ने अपनी परिश्रम, मेहनत और पूंजी लेकर आपके हाथों में समर्पित किया है। मैंने स्पष्ट रूप से सभी कार्यकर्ताओं को कहा है कि आप और हम एक ही श्रेणी के भारतीय जनता पार्टी के हम अब सिपाही बन चुके हैं। बीडी शर्मा जी के और शिवराज सिंह जी के नेतृत्व में हम लोग भारतीय जनता पार्टी और Madhya Pradesh का झंडा और परचम फहराने की हर कोशिश हम लोग करेंगे। अब आप दोनों की जिम्मेदारी है, मैं अपने तरफ से इतना ही गारंटी दे सकता हूं, सुरक्षित रखना। अब आप दोनों की जिम्मेदारी है, मैं अपने तरफ से इतना ही गारंटी दे सकता हूं कि ये जनसेवक और उनकी पूरी फौज आपके एक कमांड पर आपके लिए हर संभव कार्य करने के लिए तैयार रहेगी। मैं आप लोगों को बधाई देना चाहता हूं। सारी नदियां प्रदेश की, धीरे धीरे मैं शिवराज सिंह जी की शैली से प्रभावित होते जा रहा हूं। इनका नकल करना बड़ा मुश्किल है, इनके पदचिन्हों पे चलना बड़ा मुश्किल है, पर कोशिश कर रहा हूं कि सारी नदियां प्रदेश की अंत में एक समुद्र में चली जाती हैं। आज देखा भाजपा की नदी में सम्मिलित होने के लिए आज आपके समक्ष उपस्थित हूं। यह भाजपा का समुद्र केवल एक पार्टी का समुद्र नहीं है, यह भाजपा का समुद्र राष्ट्र के उत्थान का समुद्र है, राष्ट्र के विकास का समुद्र है और राष्ट्र की प्रगति का समुद्र है। अंत में मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि इस नौजवान को आपका प्रतिनिधित्व करने के लिए, एक मौका देने के लिए बहुत संघर्ष मुझे करना पड़ा था। वही लोग जिनकी आप और हम कई बार चर्चा करते हैं, वो कॉकस एक नौजवान को मौका देने के लिए तैयार नहीं था, सही है कि नहीं? और ये नौजवान इस नौजवान के लिए लड़ा, लड़ाई लड़ी न्याय की, लड़ाई लड़ी सम्मान की, क्योंकि जो पुश्तैनी पीढ़ी एक जनसेवा की आती रही है वही खून इसमें है, मुझे पूरा विश्वास था। और इसकी लड़ाई हमने लड़ी, क्योंकि सत्य की लड़ाई सिंधिया परिवार लड़ता है और न्याय की लड़ाई सिंधिया परिवार लड़ता है, चाहे किसानों की बात हो चाहे नौजवानों की बात हो। बाबा, बाबा, ये नारे नहीं चलेंगे। और मैं आपको धन्यवाद अर्पित करना चाहता हूं, आपकी मेहनत, आपकी मशक्कत के आधार पर आपने इसको एक जनसेवक की उपाधि आपने दिलवाई, जो नेता की उपाधि के रूप से दस गुना ज्यादा है मेरी सोच विचार के रूप में।
अब इस नौजवान ने अपना संपूर्ण भविष्य आप दोनों के हाथों में सौंपा है और मैंने स्पष्ट करके इस नौजवान को कह दिया है कि अब संरक्षक भी, भविष्य का रास्ता तय करने वाला भी अब jyotiraditya scindia नहीं, लेकिन शिवराज सिंह जी चौहान और बीडी शर्मा जी होने वाले हैं। तो अब इन सब का सम्मान, इनका मान और इनको आदेश भी देने का पूर्ण हक आप दोनों के हाथ में है, जैसे आप दोनों के हाथ में jyotiraditya scindia को भी आदेश देने का हक है। और मुझे विश्वास है कि आप दोनों के नेतृत्व में हम लोग सब, अभी शिवराज सिंह जी ने आज सुबह एक लाइन इस्तेमाल किया था, उसकी पहली पंक्ति पढ़ी थी पर दूसरी पंक्ति नहीं पढ़ी थी। अभी तो अंगड़ाई है, और उस लड़ाई में इस अन्याय की सरकार जो पंद्रह माह रही थी, भ्रष्टाचार की सरकार, जनता की अदालत में जाकर उनका विश्वास हम लोगों को जीतना है। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, शिवराज सिंह जी की तरफ से, वीडी शर्मा जी की तरफ से, कि हम तीनों मिलकर समर्पित हैं आपके साथ, कंधे से कंधे मिलाकर, जहां आप लोगों का पसीना टपकेगा हम लोग तीन खड़े होकर अगर खून की भी जरूरत होगी तो आप लोगों के लिए तैयार हैं। इस लड़ाई को लड़कर जो आज शिवराज सिंह जी ने अपने भाषण में कहा, सौ दिन में इन्होंने जो किया है Madhya Pradesh की जनता के लिए, अगर सौ दिन में इन्होंने ये करके दिखाया है तो आने वाले पंद्रह सौ दिन में ये क्या करके दिखाएंगे Madhya Pradesh की जनता के लिए, मुझे इसका पूर्ण विश्वास है। इनके हाथों को हमें मजबूत करना होगा और उसके लिए चौबीस सीटों में से और congress की सफाई हमको करनी होगी। इन्हीं शब्दों के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आपका स्वागत।